Hello friends, welcome back to another lecture on statics IQ. Statics IQ पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं ग्रैमी अवार्ड 2023। जी हाँ, ग्रैमी अवार्ड 2023 दोस्तों, जो ग्रैमी अवार्ड के पैंसठवें संस्करण की घोषणा कर दी गई है और वह दोस्तों भारत को तीसरी बार एक भारतीय को मिलने वाला है। जी हाँ, तीसरी बार एक भारतीय को मिला ग्रैमी अवार्ड, जो कि दोस्तों आप ये छाया चित्र देख पा रहे हैं, यह है ricky kej और इनको दोस्तों तीसरी बार जो है ग्रैमी अवार्ड दिया गया। तो ग्रैमी अवार्ड से संबंधित जितने भी फैक्ट आपको इंपॉर्टेंट जो आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उन सभी का यहाँ पे आपको समावेश देखने को मिलने वाला है, चाहे वह ग्रैमी अवार्ड की स्थापना से क्वेश्चन हो या जो ricky kej के दोस्तों इर्द गिर्द किस प्रकार से एग्जामिनर क्वेश्चन यहाँ से पुटअप कर सकता है, वह समस्त क्वेश्चन का समावेश आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों, यदि आज ही आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा, ताकि इस प्रकार के इंपॉर्टेंट जो वीडियो है आप सभी को सही समय से मिल सके और जो कंपटीशन एग्जाम में है आप अपनी दावेदारी मजबूत तरीके से रख सके। तो चलिए बिना समय खराब करते हुए आज की शानदार सेशन का आगाज करते हैं और बात करते हैं ग्रैमी अवार्ड 2023। म्यूजिक इंडस्ट्री के सबसे बड़े ग्रैमी अवार्ड के पैंसठवें संस्करण की घोषणा कर दी गई है। तो दोस्तों, जो 2023 में ग्रैमी अवार्ड दिया गया है वह कौन सा संस्करण है? तो 65वां पैंसठवां संस्करण है, जिसकी घोषणा अभी हाल ही में कर दी गई है। और दोस्तों, संगीत की दुनिया का ऑस्कर भी कहा जाता है। जी हाँ, जो ग्रैमी अवार्ड है, जी हाँ, ग्रैमी अवार्ड को संगीत के क्षेत्र का, संगीत की दुनिया का ऑस्कर भी कहा जाता है। और ये ग्रैमी अवार्ड इस बार फिर से भारत के लिए हिस्से में खुशियां लेकर आया है। और आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं, इस बार ये अवार्ड भारत के लिए खास रहा क्योंकि तीसरी बार Music composer Ricky Kej ने ग्रैमी अवार्ड जीतकर भारत को गौरवान्वित किया है। तो दोस्तों, जो यह लगातार नहीं, यह तीसरी बार है जो कि भारत को ricky kej है जिन्होंने ग्रैमी अवार्ड जीतकर भारत को गौरवान्वित किया है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि ricky kej को मिले ग्रैमी अवार्ड के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने उन्हें बधाई दी और पूरा देश इस वक्त उन पर गर्व महसूस कर रहा है। ग्रैमी अवार्ड संगीत की दुनिया में अच्छा काम करने वालों को वार्षिक तौर पर दिया जाता है। जी हाँ, जो ग्रैमी अवार्ड होता है वह संगीत के क्षेत्र में अच्छा कार्य करने वालों को हर वर्ष वार्षिक तौर पर दिया जाता है। और यह जो पुरस्कार प्रदान किया जाता है अमेरिकी संस्था रिकॉर्डिंग अकादमी या नेशनल अकादमी रिकॉर्डिंग्स की ओर से दिया जाता है। तो दोस्तों, यदि एग्जामिनर यहाँ से क्वेश्चन पुटअप करता है कि यह जो ग्रैमी अवार्ड है किसके द्वारा प्रदान किया जाता है, तो अमेरिका की संस्था रिकॉर्डिंग अकादमी और या नेशनल अकादमी रिकॉर्डिंग की ओर से यह, यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, इस अवार्ड के एक शर्त यह भी होती है कि किसी को ग्रैमी अवार्ड तभी दिया जाएगा जब उसने अपनी संगीत की रिकॉर्डिंग अमेरिका में रिलीज की हो। तो यह दोस्तों, इस जो पुरस्कार प्रदान किया जाता है उसकी मुख्य शर्त यह रहती है कि जो भी ग्रैमी अवार्ड यह उन्हें तभी मिलेगा जब उसने अपने संगीत की रिकॉर्डिंग है जो कि अमेरिका यूएसए में रिलीज की, की हुई हो।
Grammy award gold plated gramophone के रूप में होता है। तो जो ग्रैमी अवार्ड होता है दोस्तों, इस प्रकार का यह ग्रैमी अवार्ड प्रदान किया जाता है, जिसमें आप देख पा रहे हैं गोल्ड प्लेटेड ग्रामोफोन है। जी हाँ, यहाँ पे गोल्ड की प्लेटेड जो कि कवर की हुई है और ये एक ग्रामोफोन के रूप में होता है। पहला अवार्ड उन्नीस सौ उनसठ में जो ग्रैमी ग्रैमी पुरस्कार है, जी हाँ ग्रैमी अवार्ड है, वह सर्वप्रथम बार या शुरुआत होती है 1959, उन्नीस सौ उनसठ में इसकी शुरुआत होती है। और कहाँ से होती है, तो इसका आयोजन होता है जो अमेरिका के लॉस एंजल्स में आयोजित किया जाता है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं, इस अवार्ड को कई कैटेगरी में दिया जाता है। ricky kej के एल्बम डिवाइन टाइड्स को सर्वश्रेष्ठ इमर्सिव ऑडियो एल्बम कैटेगरी में यह पुरस्कार दिया गया है। ricky kej ने इस पुरस्कार को मशहूर British rock band the Police के ड्रमर स्टीवर्ट कॉपलैंड के साथ शेयर किया है। ricky kej का जन्म उन्नीस सौ इक्यासी में अमेरिका में हुआ था। तो दोस्तों ricky kej के जो जो इर्द गिर्द भी एग्जामिनर यहाँ से क्वेश्चन पुटअप कर सकता है, तो उसकी समझ जानकारी आपको पता होनी चाहिए। ricky kej का जन्म उन्नीस सौ इक्यासी में अमेरिका में होता है और यह दोस्तों लेकिन पंजाबी और मारवाड़ी परिवार से रिलेटेड केज आठ साल की उम्र में ही बेंगलुरु चले गए और वहीं के जो बिशप कॉटन कोई बॉयज स्कूल में स्कूली शिक्षा की। तो दोस्तों जो ricky kej है उन्होंने स्कूली शिक्षा है जो कि बेंगलोर के बिशप कॉटन बॉयज स्कूल से की और इसी के साथ ऑक्सफोर्ड डेंटल कॉलेज से मेडिकल फिट किया। और इनके दादा जो जानकी दास एक अभिनेता थे, जी हाँ, जो ricky kej के दादा एक अभिनेता जानकी दास थे, जिसके चलते कला उनको उनके विरासत में ही मिली है। जी हाँ, जिसके चलते कला उनको विरासत में मिली थी। बचपन से ही संगीत में रुचि होने के चलते ricky kej ने रॉक बैंड ज्वाइन किया। तो रिकी रिकी बेज ने ricky kej ने बचपन से ही संगीत में अधिक रुचि होने के कारण उन्होंने बचपन में ही रॉक बैंड ज्वाइन कर लिया था। इसके बाद 2000 के दशक में उन्होंने संगीत को अपना करियर चुना और अकेले अपने करियर की राह में चल पड़े। 20 साल के करियर में उन्होंने 17 स्टूडियो एल्बम, तो दोस्तों जो 20 साल के संगीत क्षेत्र में करियर रहा उसमें उन्होंने 17 स्टूडियो एल्बम जारी करने के साथ साथ 3500 से अधिक विज्ञापनों और कन्नड़ फिल्मों के लिए संगीत भी तैयार किया। ricky kej को पर्यावरण संरक्षण के तौर पर भी जाना जाता है। तो दोस्तों जो ricky kej है उन्हें पर्यावरण संरक्षक के तौर पे भी जाना जाता है और उन्हें कॉप 14 में जो यूएनसीसीडी लैंड एम्बेसडर भी नामित किया गया है। तो दोस्तों यहाँ से भी क्वेश्चन पुटअप हो सकता है कि कॉप 14 में UNCCD land ambassador Ricky Kej को नामित किया जा चुका है। इसमें इन्हें भूमि शरण, मरुस्थलीकरण और सूखे की चुनौतियों के बारे में जागरूकता बढ़ाने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। तो दोस्तों जो ricky kej है उन्हें जो कॉप 14 में यूएनसीसीडी लैंड एम्बेसडर बनाया गया उसमें उन्होंने कार्य करना पड़ा भूमि शरण, मरुस्थलीकरण और सूखे की जो चुनौतियों के बारे में आम नागरिकों को जागरूकता बढ़ाने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। रिकी ने यूनेस्को एमजीआईआईपी में दयालुता के वैश्विक राजदूत के रूप में भी कार्य किया है। तो जी हाँ, यह वैश्विक राजदूत भी रह चुके हैं जो यूनेस्को एमजीआईआईपी में दयालुता के लिए वैश्विक राजदूत भी रह चुके हैं। ricky kej को पहली बार ग्रैमी अवार्ड 2015 में, तो दोस्तों यहाँ पे जो शुरुआत में आपने हेडिंग देखी थी कि भारत को तीसरी बार यहाँ पे जो ग्रैमी अवार्ड मिला है, तो दोस्तों ricky kej को पहली बार ग्रैमी अवार्ड साल 2015 में विंड्स ऑफ संसार के लिए मिला था। इसके बाद उन्होंने दूसरा जो ग्रैमी अवार्ड मिला है दो में स्टीवर्ट कॉपलैंड के साथ बेस्ट न्यू एज एल्बम के लिए मिला था। और दोस्तों जो 2023 में भी इन्हें मिला है तो इन्हें दोस्तों तीन बार ये पुरस्कार मिल चुका है। ricky kej को इस बार 2023 में जो अवार्ड मिला है उन्होंने इस अवार्ड को भारत को समर्पित किया है। जी हाँ, जो ricky kej ने जो 2023 में उन्हें संगीत क्षेत्र का ऑस्कर कहे जाने वाले ग्रैमी अवार्ड के पैंसठवें संस्करण से नवाजा गया है, तो उन्होंने यह अवार्ड भारत को समर्पित किया है। तो दोस्तों आज के सेशन में ग्रैमी अवार्ड से जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उन सभी के ऊपर बात कर चुके हैं। तो आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और यदि आज ही आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि इस प्रकार के इंपॉर्टेंट टॉपिकों की क्लास आपको सही समय से मिल सके और वर्तमान के कंपटीशन में आप अपनी दावेदारी मजबूती से रख सके। तो चलिए दोस्तों, समय हो चुका आप सबसे विदा लेने का। मिलते हैं अगले शानदार सेशन के साथ। जय हिंद, जय भारत।